हलो गुड मॉर्निंग ओल उप यू सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यारबरा नमस्कार मैं विवेक कुमार यूवी कंपिटिसन चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तो रोजाना की तरह मैं लेकर हजीरू डेली करंट अपिर्स जीके जो कि आपका हिंदी और इंग्लिश लेंग्वेज में अपडेट्स हैं मेरे प्यारे साथियों आज 25 फर्वारी 2019 के करंट अपिर्स की हम बात करते हैं साथियों यदि आपने डेली करंट अपिर्स के लिए हमारा चैनल यूवी कंपेट्सन सब्क्राइब नहीं किया है तो यूवी कंपेट्सन चैनल को सब्क्राइब करें और साथी बैल आइकन दबाना ना भूलें जिससे आपको हमारे द्वारा दिये गए अपडेट्स के नोटिपिकसन मिलते रहें इसके साथ यह दिया आप राजस्तान जी के और मेकनिकल इंजिनेरिंग पढ़ने के इच्छुक है तो उसके लिए अनकेडमी एप पर मुझे फॉलो करें अनकेडमी एप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्किप्शन में मिल जाएगा आईए शुरू करते हैं आज के मुख्य समाचार सबसे पहले बात करते हैं हम राष्टे समाचारों की बैडमिंटन स्टार पीवी सिंदू फ्लू इन तेजस फाइडर जत मेड इं इंडिया अन थे फोर्थ देव आप एरो इंडिया शौ। आरो इंडिया इंडिया इस अलिभरी देवाइड टेव प्रॉर्थ देवेड प्रॉर्ट प्रॉर्टिपेशन इन दे एविएशन सेक्टर, सिंदू हैज बीकम दे फर्स्ट वुमेंट टो फ्लाई इन तेजस एरो इंडिया सोके चोथे दिन बैडिमिंटन इस्टार पीवी सिंदू ने भारत में बने तेजस फाइटर जेट में उडान भरी एरो इंडिया इस सोके चोथे दिन को उडियन छेत्र में महिलाओ की भागिदारी के तौर पर मना रहा है सिंदू तेजस में उडान भरने वाली पहली महिला यात्री बन गई है Next, National Certificate Board for Hospitals and Health Service Providers NABH has revised the Entry-Level Certification Process 2 So that the process is simple, quick, digital and easy to use NABH has created a new portal named HOPE for this purpose Its aim is to make small units which are providing services to the healthcare sector including hospitals across the country to provide quality services at the earliest stage Aspitalov और स्वास्ते सेवा प्रदाताओं के लिए राष्टे प्रमाणन Board NABH ने Entry-Level प्रमाणन प्रक्रिया को संसोदित किया है ताकि यह प्रक्रिया सरल, त्वेरित, डिजिटल और इस्तिमाल में आसान हो सके NBH ने इसके लिए HOPE नाम से एक नया पोर्टल सुरू की बनाया है इसका उद्देश से देशबर के अस्पतालो सहित स्वास्ते सेवा छेत्र में अपनी सेवाय दे रहे हैं छोटी काईयों को उनके सुरूवाती चरण में ही गुणवत्ता युक्त्यु सिवाव के लायक बनाना है Next, data released by the integrated department Management Information System of the Ministry of Drinking Water and Sanitation said that about 4 crore rural people in India are receiving metal polluted water These pupils are forced to drink water in which some metal is mixed in some form Like that arsenic, West Bengal and Rajasthan were found at the top of the polluted water पेजल और स्वस्ता मंत्रा लेकी एकिकरत प्रबंदन सूचना प्रणाली द्वारा जारी आकडों में कहा गया है कि भारत में लगबग 4 crore ग्रामीन लोग धातु प्रदुसित जल ग्रेंड कर रहे है ये लोग उस पानी को पीने के लिए मजबूर है जिसमें किसी ने किसी रूप में धातु मिली हुई है धातु प्रदुसित जल के आकडों में पश्ची मंगाल और राजस्तान टॉप इस्तान पर पाए गए है ये बात करते हैं स्पोर्स न्यूज खेल समाचार की Caribbean gooseberry Chris Gayle, who announced his retirement for one-day cricket, has made a century-long explosion in Bricktown 39-year-old Gayle played a superb inning of 135 in 129 balls, i.e. 12-6 and 3-4s During his 24th century in one-day, Gayle's bat came in the form of a dozen sixes along with the record of Gayle recorded in the international cricket, i.e. test one-day T20 international and completed 488 sixes, record of most sixes One-day cricket से सन्यास लेने की गोश्णा करने वाले के Arabi दुरंदर Chris Gayle ने Bridge Town में सत्किय धमाखा किया है, 49 साल के Gayle ने 139 गैंदों में 135 रन जिनमें 12-6 और 3-6 सामिल है कि रनों की जबरदस्थ पारी खेली, वंडे केरियर में अपने 24-वे सतक के दोरान गैल के बल्ले से दरजन बर छक्के निकले, इसके साथी International Cricket, Test, One Day और T20 International में सबसे द्याजा छक्के लाने का रिकार्ड गेल के नाम दर्ज हो गया है और उन्होंने कुल 488 छक्के लगा दिये तो मेरे प्यारे साथी यह था आज का Current Appears जो कि आपकी Current Appears है और सभी एक्जाम्स के लिए इंपोर्टेंट है यदि आपका मारे वीडियो पसंद आते है तो लाइक करें जो भी आपकी Query है जो भी Question से वो Comment box में डाले और UV Competition चैनल को सब्ट्राइब करना और Share करना ना भूले Thank you so much धन्यवाद आपका दिन सुबह